Good morning. और आज 1 सितंबर है और संडे है, तो सोचा चलो एक लॉन्ग राइड कर लेते हैं। अभी बज रहे हैं सुबह के 4:10 और हम निकल रहे हैं Bisalpur. सुबह की राइड्स को एंजॉय करने का एक अपना अलग ही मज़ा है। टैंक बैग मैंने लगा लिया है। बहुत सहूलियत हो जाती है टैंक बैग लगाने से। ग्लव्स अभी पहने नहीं है, अभी पहनता हूँ, अभी थोड़ा सा नेविगेशन ऑन कर लूँ। वैसे मुझे पता है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि इस बार जो इंटरनल रोड्स हैं उनसे मैं जाऊँ और हाईवे है उससे वापस आऊँ, तो देखते हैं क्या होता है। वैसे Dominar की लाइट्स के बारे में बात करेंगे हम अभी, थोड़ा और आगे आ जाएं, थोड़ा हाईवे प्रॉपर जो रोड होती है जिस पे लाइटिंग इतनी अच्छी नहीं होती है। वैसे अभी आपको दिख रहा होगा कि एक प्रॉपर लाइटिंग है, लेकिन जैसे मैं LEDs on करता हूँ तो सिनेरियो जो है वो बिल्कुल चेंज हो जाता है, यानी थोड़ी विजिबिलिटी बढ़ जाती है और ठीक है, थोड़ा कॉन्फिडेंस आता है राइड का। और आ गए हम टोंक रोड पे। यहाँ से दो रास्ते हैं एक्चुअली, वैसे तीन हैं, लेकिन मेनली आप अगर देखोगे तो आपको दो मेन रास्ते मिलेंगे। एक मिलेगा सांगानेर से मालपुरा होते हुए आप Bisalpur जा सकते हैं। और जो टोंक रोड वाला जो रास्ता है वो बिल्कुल हाईवे है प्रॉपर, बस आपको थोड़ा सा अंदर जाने के लिए राइट में टर्न लेना पड़ेगा। तो मैंने ये सोचा है कि मैं जाऊंगा मालपुरा होते हुए because internal road है, और आऊँगा टोंक रोड होते हुए। बाकी तो जो है वो है। तो अगर आप सीधे जाएंगे, जो सामने पुलिया दिख रही है, तो ये टोंक रोड को जाती है, और अगर आप नीचे से जाते हैं तो ये सांगानेर से कनेक्ट करती है।
अब देखो आपको मैं दिखाता हूँ, ये है Dominar की हाईवे वाली लाइट, ये लो बीम, ये हाई बीम, ठीक है, और ये है एक्स्ट्रा एलईडी, ये LED off, LED on. Spread हो रही है आगे, बीम नहीं है, लेकिन थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाता है, रोड थोड़ी क्लियर दिखने लग जाती है। क्योंकि मैं जब लद्दाख से आया था और मैंने उधमपुर से सीधा Jaipur गया था, तो घर पहुंचते पहुंचते रात हो गई थी Jaipur पहुंचते पहुंचते, तो मैं कॉन्फिडेंट था कि हाँ रात को मेरे को लाइट थोड़ी इफेक्टिव मिलेंगी, और सही रहा। Because of night ride के लिए Dominar की जो लाइट्स हैं वो हाईवे के लिए ठीक नहीं है, यानी वो इतना स्प्रेड और क्लियरिटी नहीं देती जितनी आपको एक हाईवे पे चाहिए। चलिए मिलते हैं, अभी रात को दिखाने के लिए कुछ है नहीं, थोड़ा कंसंट्रेट करते हैं। Welcome back. और टोडा राय सिंह क्रॉस कर चुका हूँ मैं। मॉर्निंग राइड का असली मजा तभी है तब व्यू अच्छा देखने को मिले। देख रहे हैं आप, बहुत बड़ा है, आपको दिख पा रहा नहीं दिख पा रहा, उधर उसकी एज ही नहीं दिख रही है। बहुत है, बहुत है, बहुत है, यानी दूसरा कोना दिख ही नहीं रहा उधर का।
ये सारा पंप हाउस है इनका। अभी दो गेट खुले हुए हैं, वहाँ वो मंदिर है, आप वहाँ से भी ऊपर जा सकते हो। ऑसम है बॉस, ऑसम, टोटली ऑसम। यहाँ से ही आगे रिवर बनास में निकल जाता है। तो हम वापस चलते हैं, टर्न अराउंड करते हैं और जहाँ से वो व्यू आ रहा था वहीं चल के बैठते हैं। शिव मंदिर बना हुआ है।
Awesome awesome. लेकिन ये तो पूरा पानी में है, ये तो डूब क्षेत्र में, यानी पानी इतना है कि जमीन के नीचे से भी आ रहा है।
तो अब निकलते हैं यहाँ से, because जो पीछे वाला रास्ता जो कनेक्ट करता है Jaipur के लिए इधर Bisalpur के आगे से, वो पानी के नीचे है जो उसका लोअर ब्रिज है, और नाव में रख के आप गाड़ी को निकाल सकते हैं, लेकिन मुझे सेफ नहीं लगता। बहुत औसम है, शानदार है।
निकलते हैं फिर।